सुष्टी संके अध्यक्षी ब्रजबूशन शरण सिंग का बड़ा बयान साबनी आया है खाप पंचायत के बीच ब्रजबूशन शरण सिंग का बड़ा बयान दिल्ली पूलस मामने की जांच कर रही है दिल्ली पुलिस की जाच पर मुझे पूरा भरोसा है और दोशी साबित होने पर सजा के लिए भी मैं तयार हूँ जाच में पूरा सहयोग करूँगा एक तरफ जहां आज खाप पंचायत का आयूजन किया गया किसानों की तरफ से तो वहीं दूसरी तरफ ब्रेज भूशन शरन सिंग के तरफ से भी बड़ा बयाद साबनी आया है उनका कहना है कि दिल्ली पुलिस पूरे मामनी की जाच कर रही है और अगर मैं दोशी साबित होता हूँ तो सजा के लिए भी तयार हूँ कि जिस प्रक्रण की विशे में आप बात करना चाहते हैं आपको पता है कि दिल्ली पुलिस उसकी जाच कर रही है आपको यह भी पता है कि 18 जनुदी को पहली बार जब यह लोग घरने पर बैठे थे पहले इनकी कुछ दिमान थी बाद में इनकी कुछ दिमान होई और हम इतना कह सकते हैं कि लगातार यह अपनी सर्टों को और अपनी भासा को बदलने का काम कर रहा है मैंने पहले दिन कहा था कब हुआ कहा हुआ इसके साथ हुआ और साथ ही साथ यह भी कहा था कि अगर एक भी प्रकरण मेरे उपर सावित हो जाएगा तो मैं फांसी पर लटक जाओंगा इसके लिए किसी को कहना नहीं करोगा आज भी मैं अपने उसी पुरानी बाफ पर खाया हूँ इदर बहराईच में दर्दनात सडक हाथसा हुआ है हाथसे में दो लोगों की मौत हो गई है कार और बाइक के बीच जोड़दा टकर से यह हाथसा हुआ है हाथसे में दो लोग गंभी रुप से घायल है अस्पताल में भट्ती करवाया क्या है हाटसे के बाद कार में भीशो नाग लग गई और कार पूरी तरह से जल कर खाक हो गई है नानपारा थाना श्येत्व के हाड़ा बसेहरी ब्रिज के पास की ए घटना बताए जा रही है मौकी की तस्वीरे आप देखे बाइक और कार की भढ़न तोती है जिसमें दो लोगों की मौत हो गई है काई लोग घायल भी बताए जा रहे है और साथ से के बाद कार देखे पूरी तरह से जल कर खाक हो गई है बहराईच में मौत की तक्कर आज देखने को मिली दो लोग गंभी रूप से घायल बताए जा रहे हैं जिन्हें अस्पताल में भड़ती करवाया गया है नानपारा थानश्यित के हाडा बसेरी ब्रिज के पास की घटना है